पढ़ोगे तो अपने भीतर के सन्नाटे से दोचार होगे पढ़ोगे तो समझ में आएगा कि दुनिया किसी आईटी सेल का चलाया हुआ ट्विटर ट्रेंड भर नहीं है फेसबुक पर की गई एक टिपणी भर नहीं है एक वीडियो भर नहीं है एक इंस्टाग्राम की पोस्ट या रील भर नहीं है पढ़ोगे अपने डर से दोचार होगे तो फिर डर कम लगने लगेगा डर कम लगेगा तो किसी बुढ़े या बच्चे का मजाक नहीं उड़ाओगे माफ करना सीख जाओगे दूसरों को भी और खुद को भी क्योंकि हम सबसे ज़्यादा कुरूर अपने लिए हो रखे है हमने बहुत अपने दिमाग में वजन डाल रखा है सीटी सी इतना ना हुआ तो दुनिया नाकामयाब कह देगी पेंट हाउस तो होना ही चाहिए औल्टो से तो अब कौन ही चलता है और मोबाइल दो साल लगातार इस्तमाल करोगे तो समाज वहिश्क्रत कर देगा जब कि ऐसा कुछ नहीं है ये वो हलफ नामे है जिनके सब से उपर जूट लिखा होता है पर हम इने मिटाते रहते हैं